परिचय यहाँ शरद रितू की एक सुहानी शाम है। रश्मी अपने बगीचे में टहल रही है। अचानक वह अपने दाहिने गाल पर कुछ चुबन सी महसूस करती है। उसकी पहली प्रतिक्रिया ये है कि वह अपने गाल पर एक चाटा मारती है। जैसे ही वो हाथ हटाती है तो उसे एक मधुमक्खी जमीन पर मरी हुई मिलती है। रश्मी को बहुत ज्यादा तर्थ हो रहा है। वह डाक्टर के पास चुकिस्य साहता लेने के लिए भागती है। अभी आपने बाहरी प्रभाव के लिए रश्मी की पहली प्रतिक्रिया देखी। इस अध्याय में आप सजीव वस्तूओं तथा उनकी विशेष्टाओं के बारे में और अधिक जानेंगे। आओ सीखें। सजीव वा निर्चीव वस्तूओं के बीच अंतर करना। श्वसन, रिध्थी, उद्धिपन और प्रतिक्रिया, जनन और प्रकाश संशलेशन को परिभाशित करना। शाकाहारी, मांसाहारी तथा सर्वाहारी के बीच अंतर करना। सजीव वस्तूओं सजीव वस्तूओं निम्निक्रिया करती हैं। सांस लेना, गती, व्रिध्धी और जनन। सजीव वस्तूओं में समवेधना होती है। वे भोजन खाते हैं और व्यर्थ पदार्थों को निकाल देते हैं। निर्जीव वस्तूओं निर्जी वस्तुएं निम्निक्रियाएं नहीं करती हैं सांस लेना, वृध्धी और जनन उनमें समवेदना भी नहीं होती है कुछ निर्जी वस्तुएं प्राकृतिक होती है उधारन के लिए पत्थर, सोना, आती कुछ निर्जी वस्थूएं सजी वस्थूएं से प्राप्त की जाती हैं, जैसे शहद, रेशम, आदी सांस लेना सभी सजी वस्थूएं सांस लेती हैं सांस लेने की प्रक्रिया में दो चरण पाए जाते हैं ओक्सीजन युक्त वायू को शरीर में क्रहन करना अंता श्वसन कहलाता है कार्बन डाई ओक्साइड युक्त वायू को शरीर से त्यागना बाहे श्वसन कहलाता है श्वसन भोजन से हमें उर्जा प्राप्त होती है भुजन द्वारा हमारी शरीर को उर्जा प्रदान करने की प्रक्रिया श्वसन कहलाती है ओक्सीजन श्वसन में साहता करती है श्वसन की प्रक्रिया में कार्बन डायोकसाइट निकलती है व्रिध्थी समय के साथ साथ सभी सजी वस्तुएं बढ़ती है कुछ सजी वस्तुएं समय के साथ तेजी से तथा ज्याता पढ़ती है उधारन के लिए घोडे मनुश्य आदी कुछ सजी वस्तुएं समय के साथ अपनी अवस्था परिवर्दित कर लेती है उधारण के लिए तितली इत्यादी उद्धीपन प्रतिक्रिया सभी सजीव वस्तुएं अपने आसपास के बदलाव को मैसूस करती है कोई भी बाहरी प्रभाव जिसके कारण एक सजीव वस्तु प्रतिक्रिया करती है उद्धीपन कहलाता है एक बाहरी प्रभाव के लिए एक सजी वस्तु द्वारा की गई प्रतिक्रिया को अनुक्रिया कहते हैं उधारण के लिए जब आप गलती से एक गर्म तवा छू लेते हैं तो तुरंत आप अपना हाथ हटा लेते हैं गर्म तवे से निकलने वाली उश्मा एक उद्दिपन है गर्म तवे से हाथ हटाने का कार एक प्रतिक्रिया है गती सजीव वस्तुएं गती दर्शाती हैं, पक्षी हवा में उड़ते हैं, मचलियां पानी में तैरती हैं, और जन्तु दौडते हैं पौधे इसका एक अपवाद हैं, यद्यपी वे सजीव हैं, किन्तु वे एक स्थान से दूसरे स्थान पर गती नहीं कर सकते हैं दूसरी तरफ निर्जीव वस्तुएं स्वयम कोई गती नहीं दर्शाती हैं जनन सभी सजीव बच्चे पैदा कर सकते हैं, यहाँ प्रजनन कहलाता है जनन द्वारा सजीव वस्तुएं अपनी संख्या बढ़ाती हैं प्रकाश संशलेशन एक प्रक्रिया के माध्यम से पौधे अपना भूजन पत्तियों द्वारा बनाते हैं जो की प्रकाश संशलेशन कहलाती है सूरे के प्रकाश में पौधों की पत्तियां वायू से कारबन डाय ओक्साइड तथा जड़ों से पानी लेकर उसे भूजन में बदल देती हैं प्रकाश संशलेशन के दौरान आक्सीजन निकलती है भूजन के स्रोत कुछ जन्तू अपना भूजन पेड़ पौधों से प्राप्त करते हैं वे शाकाहारी कहलाते हैं गाए और हाथी शाकाहारी के उधारण हैं कुछ जन्तू जीवित रहने के लिए अन्ने जन्तूओं को मारते और उन्हें खाते हैं वे मांसाहारी कहलाते हैं. चीता मांसाहारी का एक उधारण है. कुछ जन्तू, पेड़, पौधों तथा जन्तूं दोनों से ही अपना भोजन प्राप्त करते हैं. वे सर्वाहारी कहलाते हैं. भालू और मनुष्य सर्वाहारी के उधारण हैं. हमने क्या चर्चा की? सजीव वस्तुएं सांस लेती हैं तथा गती, विकास एवं जनन करती हैं. सजीवों में भोजन द्वारा उर्जा प्राप्त करने की प्रक्रिया को श्यौसन कहते हैं. प्रकाश संशिलेशन की क्रिया द्वारा पेड़ पौधे अपना भोजन पत्तियों से बनाते हैं. सजीव वस्तुएं बाहे उद्धिपन के प्रती प्रतिक्रिया करती हैं. जनन के द्वारा सजीव अपनी संख्या बढ़ाते हैं.